हिमाचल प्रदेश राज्य विद्युत कर्मचारी यूनियन के आह्वान पर बिजली बोर्ड कर्मचारियों ने बिजली संशोधन विधेयक 2018 के विरोध में कार्यालय हमीरपुर अणु में धरना प्रदर्शन किया और केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इसके बाद रैली के रूप में सभी कर्मचारी हमीरपुर गांधी चौक पहुँचे और वहाँ पर भी कर्मचारियों ने केंद्र की भाजपा सरकार पर जमकर नारेबाजी की और कर्मचारियों का शोषण करने का आरोप भी लगाए। गांधी चौक पर रैली को संबोधित करते हुए यूनियन के प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप सिंह खरवाड़ा ने कहा कि कर्मचारी व जन विरोधी प्रस्तावित बिजली विधेयक 2018 को संसद के शीतकालीन सत्र में पारित करने की प्रक्रिया पर मोदी सरकार रोक लगाए। अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो विद्युत कर्मचारी यूनियन उग्र आंदोलन करने से भी गुरेज नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि इस विधेयक के पारित होने से जहाँ संचार, वितरण, उत्पादन के सभी कार्यों को अलग अलग करके वहीं वितरण के क्षेत्र में एक से अधिक कंपनियों के लाइसेंस देकर अधिक राजस्व कमाने वाले औद्योगिक व क्षेत्रों में बड़े धन्ना सेठों को मुनाफा कमाने के रास्ते खोल दिए जाएँगे, जबकि क्रॉस सब्सिडी खत्म करके गाँव के घरेलू व कृषि क्षेत्र के उपभोक्ताओं पर भारी भरकम बिजली बिलों का बोझ लाद दिया जाएगा और बिजली क्षेत्र में कार्यरत कर्मचारियों की सेवा शर्तों तथा पेंशन संबंधी लाभों पर भी विपरीत प्रभाव पड़ेगा। इस विधेयक के पारित होने से बिजली की दरों का निर्धारण व अन्य नीतियों में केंद्र सरकार का वर्चस्व कायम हो जाएगा और राज्य सरकार का नियंत्रण नाम मात्र रह जाएगा। उन्होंने कहा कि देश के अंदर जब विद्युतीकरण करना था तो कोई बड़ा कॉरपोरेट घराना यहाँ नहीं आया। आज जब विशाल ढांचा बन कर तैयार हो गया है तो बड़े धन्ना सेठों को थाली में परोस कर लूट का लाइसेंस देने की बात सरकार कर रही है। उन्होंने कहा कि देश के अंदर बिजली कानून 2003 भी बिजली सुधारों के नाम पर बिजली क्षेत्र के घाटे को कम करने के उद्देश्य से लगाया गया था, लेकिन बिजली कानून 2003 को बनाने के समय देश के सभी बिजली बोर्डों का घाटा तीस हजार करोड़ रुपए था, जो आज बढ़कर चार दशमलव तीन लाख करोड़ तक पहुँच गया है।
पूरे देश का बिजली कर्मचारी सड़कों पर है। बिजली कर्मचारी हिंदुस्तान की सरकार से मांग कर रहा है कि बिजली संशोधन विधेयक जो एक सत्यानाशी विधेयक बिजली क्षेत्र के लिए बना है, उस विधेयक को पार्लियामेंट के अंदर पेश ना किया जाए। इस विधेयक के अस्तित्व में आने से देश के उद्योगपतियों को, बड़े धन्ना सेठों को लूट का लाइसेंस देने की बात हिंदुस्तान की सरकार कर रही है। हम हिंदुस्तान की सरकार से कहना चाहते हैं कि बिजली क्षेत्र के अंदर निजी कंपनियों को ठेके देने की जरूरत नहीं है। अगर आज इस देश के अंदर इस काले कानून को लाया जाता है, जिसके अंदर क्रॉस सब्सिडी को खत्म करने का प्रावधान है, अगर क्रॉस सब्सिडी खत्म होती है तो देश के अंदर तो गांवों के अंदर गरीब घरेलू उपभोक्ता है, कृषि क्षेत्र के अंदर जो गरीब उपभोक्ता है, सबसे बड़ी मार उस उपभोक्ता को पड़ेगी। इसके साथ साथ बिजली कर्मचारी जो बिजली क्षेत्र के अंदर काम कर रहे हैं, उनकी सेवा शर्तों के ऊपर भी विपरीत प्रभाव पड़ेगा, पेंशनरी बेनिफिट्स के ऊपर विपरीत प्रभाव करेगा। हम कहना चाहते हैं कि इस देश के अंदर जब बिजली क्षेत्र का निर्माण करना था तो बिजली कर्मचारियों ने अपने प्राणों की शहादत भी दी है। बिजली कर्मचारियों ने खून पसीना कड़ी मेहनत करके इस बिजली क्षेत्र को बनाया है। और हिमाचल जैसे पहाड़ी राज्य के अंदर जहां बिजली का बल्ब जगाने के लिए ऊंची चोटियों तक बिजली के कर्मचारियों को खंभों को ढोना पड़ा है, बिजली के कर्मचारियों ने कड़ी मशक्कत करके हिमाचल प्रदेश को इलेक्ट्रीफाई किया है। उस वक्त कोई टाटा, बिरला, डालमिया, जेपी हिमाचल प्रदेश के अंदर नहीं आया, लेकिन आज जब एक विशाल ढांचा बन करके तैयार हो गया है, इस विशाल ढांचे की लूट करने के लिए टाटा भी तैयार है, रिलायंस भी तैयार है, जेपी भी तैयार है। हम हिमाचल सरकार से कहना चाहते हैं कि हिमाचल प्रदेश के अंदर एचपीएसईबी लिमिटेड का जो मॉडल बना है वो देश के अंदर सर्वोपरि मॉडल है, एक बेहतर मॉडल है। इस मॉडल को तहस नहस ना किया जाए, पूरा देश इस मॉडल का अनुसरण कर रहा है। हम हिमाचल सरकार से कहना चाहते हैं कि देश की 20 राज्यों की सरकारें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इस एक्ट को लागू करने पे अपनी असहमति जता चुकी है।